मुझे लगता है कि दिल्ली शहर के लिए इससे बड़ा दुर्भाग्य हो नहीं सकता, जब दिल्ली का मुख्यमंत्री, जो दिल्ली की जनता जिससे उम्मीद कर रही थी कि वो उनकी समस्याओं के समाधान ढूंढेंगे, जो लगातार ये कह करके सत्ता में आए कि दिल्ली की समस्याएं केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के कारण से है, वो आकर के खुद एक समस्या बन गए शहर के लिए। सारा ट्रैफिक जाम, सारी पुलिस उनकी सुरक्षा में लग गई, ठंड, कड़ाके की ठंड में रैन बसेरों की क्या व्यवस्था होनी चाहिए। जीतने से पहले ये महिला कमांडो फोर्स की बात करते थे, वो क्या होना चाहिए। गुड़िया और दामिनी के बलात्कार पर शोर मचाने वाले ये मुख्यमंत्री आज विदेशी महिला के साथ गैंग रेप पर चुप हैं। तो मुझे लगता है कि ये दिल्ली की जनता के साथ बहुत बड़ा धोखा और धोखा के साथ साथ उनके प्रति एक अपराध जो है वो कर रहे हैं। मुझे लगता है जी जिस तरह से इनका ये रवैया है कि हर सिस्टम में से लोगों के विश्वास को खत्म करने का, उससे तो गृह युद्ध जैसी स्थिति हो जाएगी। आप ये बात कहीं भी ये हम ये नहीं कहते कि सभी लोग ईमानदार हैं, लेकिन हम ये भी नहीं मानते कि सब बेईमान हैं। आपको सिस्टम के आप मुखिया हैं, आपको उसमें से चीजें ढूंढ करके इंक्वायरी करा करके गलत लोगों के लिए एक्शन लेना चाहिए, सही लोगों को अप्रिशिएट करना और उनको काम का माहौल प्रदान करना, ये आपकी जिम्मेदारी है।